नमस्कार, आप देख रहे हैं City Post Live और मैं हूं आपके साथ शिप्रा। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद की सेहत बहुत बिगड़ गई है। परिवार से लेकर सभी राजनीतिक दलों के नेता उनसे मिलने रांची पहुंच रहे हैं। गौरतलब है कि चारा घोटाला में सजायाफ्ता आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का रांची रिम्स अस्पताल में इलाज चल रहा है। उनकी स्थिति बेहद नाजुक बनी हुई है। लालू यादव का परिवार बेहद चिंतित है। रविवार को राबडी देबी भी उनसे मिलने जा रही हैं। उनके सभी बच्चे उनसे मिल आए। कई राजनेता हाल के दिनों में लालू से मुलाकात करने पहुंच चुके हैं, लेकिन महागठबंधन का सबसे बड़ा घटक दल कांग्रेस का कोई नेता अभी तक लालू यादव का हालचाल लेने नहीं पहुंचा है। कांग्रेस के नेता क्यों लालू यादव से दूरी बनाए हुए हैं, इसको लेकर तरह तरह की बातें हो रही हैं। आरजेडी समर्थक भी कांग्रेस के इस रवैये को लेकर चिंतित है। लालू प्रसाद यादव की साप्ताहिक मेडिकल बुलेटिन ने भी समर्थकों की चिंता बढ़ा दी है। लालू प्रसाद यादव का क्रेटिनाइन लेवल लगातार बढ़ रहा है, जिसका दुष्प्रभाव उनकी किडनी पर पड़ रहा है। आरजेडी नेता के पैरों में फोड़े भी हो रखे हैं, जिस वजह से उन्हें चलने फिरने में भी परेशानी हो रही है। उनका ब्लड शुगर भी लगातार बढ़ रहा है। रिम्स के निदेशक आर के श्रीवास्तव ने लालू प्रसाद यादव की साप्ताहिक मेडिकल रिपोर्ट की जानकारी देते हुए बताया कि उनका शुगर लेवल 145 है, जबकि क्रिएटिनिन लेवल बढ़कर एक दशमलव आठ पांच हुआ है। उनका ब्लड प्रेशर एक सौ चालीस सत्तर है, जो कि सामान्य के करीब है। यूरिया का लेवल 22 है। वहीं पैर में हुए फोड़े की जानकारी देते हुए निदेशक ने कहा कि लालू प्रसाद फिलहाल चलने फिरने की हालत में नहीं है। निदेशक ने कहा है कि रिम्स में उन्हें बेहतर इलाज की सुविधा मुहैया कराई जा रही है। लालू प्रसाद को किसी दूसरे अस्पताल में भेजे जाने की रिपोर्ट लालू के इलाज में लगे डॉक्टर देने वाले हैं। उसी रिपोर्ट के बाद मेडिकल बोर्ड का गठन होगा और उसके बाद ही लालू यादव को किसी दूसरे अस्पताल में शिफ्ट करने का फैसला लिया जाएगा। ज्यादा जानकारी के लिए लॉगिन कीजिए City Post live dot com. बस एक क्लिक में सभी खबरें।